नमस्कार दोस्तों, VS knowledge electric channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, विद्युत भवन Technical Helper भर्ती तृतीय मुख्यमंत्री कार्यालय CMO Rajasthan chief minister office technical helper भर्ती का परिणाम पुनः जारी करवाने बाबत। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको कल ही बताया था कि मुख्यमंत्री कार्यालय को पत्र लिखकर के मांग की जाएगी इस भर्ती का परिणाम पुनः जारी करवाने के लिए, चाहे आप विद्युत भवन में धरना प्रदर्शन की बात करें या फिर ऊर्जा मंत्री भंवर सिंह भाटी जी को ज्ञापन देने की बात करें या फिर हाई कोर्ट में रिट याचिका दायर करने की बात करें, VS knowledge electric channel हमेशा विद्यार्थियों के हित की आवाज़ उठाते आया है और आगे भी उठाता रहेगा। दोस्तों आज हमने कुछ पॉइंट्स डिक्लेयर नोट किए हैं मुख्यमंत्री कार्यालय को अवगत करवाने के लिए इस परिणाम में क्या क्या विसंगतियां हैं, जिससे कि विद्यार्थी इस परीक्षा परिणाम को लेकर काफ़ी दुखी हैं, चिंतित हैं, उनके साथ में अन्याय हुआ है और इस परीक्षा परिणाम में काफ़ी बड़े स्तर के ऊपर घोटाला देखने को मिल रहा है। देखते हैं दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि इसी प्रकार के अपडेट आपको सबसे पहले देखने को मिले। VS knowledge electric channel हमेशा विद्यार्थियों के हित की आवाज़ उठाता आया है और आगे भी उठाता रहेगा। दोस्तों अगर आपको ये अपडेट अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते हैं हमने क्या क्या पॉइंट नोट किए हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, श्रीमान संयुक्त सचिव एलकेजी मुख्यमंत्री राजस्थान सरकार जयपुर, विषय लिखा है Technical Helper तृतीय 2022 के परिणाम में पुनः जारी करवाने बाबत महोदय, उपरोक्त विषय में निवेदन है कि विद्युत विभाग द्वारा जारी Technical Helper तृतीय के परिणाम में विसंगतियां निम्न प्रकार हैं। एक एक पॉइंट को हमने नोट किया है, क्या क्या खामियां रही है इस परीक्षा परिणाम को लेकर। सबसे पहले बात करते हैं पॉइंट नंबर एक की। Technical Helper तृतीय भर्ती 2022 की भर्ती निकाली थी, जिसमें मुख्य परीक्षा एक पारी में बिना नॉर्मलाइजेशन के आयोजन करवाने के लिए लिखा गया था, किंतु परीक्षा आयोजन करवाने वाली फर्म सत्वत एजेंसी की लापरवाही के कारण दिनांक 27 अगस्त 2022 को आयोजित मुख्य परीक्षा में छह परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा पेपर लीक और इंटरनेट की कमी के कारण संपन्न नहीं हो सकी। अगला पॉइंट लिखा है, दिनांक 2 नवंबर 2022 को छह परीक्षा केंद्रों पर 1800 परीक्षा की परीक्षार्थियों की परीक्षा ली गई थी। दो माह बाद बच्चों को उनकी उत्तर कुंजी उपलब्ध नहीं करवाई गई और बच्चे यह पता नहीं लगा पा रहे हैं कि मेरे कौन से प्रश्न गलत हैं। विभाग द्वारा जारी परिणाम में विद्यावित नॉर्मलाइजेशन फॉर्मूला प्रयोग किया जाए प्रयोग किया गया है, जिससे कि 2 नवंबर 2022 को परीक्षा देने वाले के 30 से 40 नंबर बढ़ा दिए गए हैं तथा दिनांक 27 अगस्त 2022 को परीक्षा देने वाले सभी बच्चों के 2.5 से 3 नंबर कम किए गए हैं, जिनके कारण 27 अगस्त 2022 को परीक्षा देने वाले बच्चे 110 से 115 नंबर तक आए थे, वो चयन से वंचित रह गए हैं। दोस्तों ये बात सही है, क्योंकि 27 अगस्त को जो विद्यार्थी 110 से 115 नंबर लेके आ रहा है उसके नंबर कम कर दिए गए हैं, जबकि दो नंबर वाले विद्यार्थी के जैसे कि किसी विद्यार्थी के 80 नंबर आ रहे हैं तो उसके पैंतालीस नंबर बढ़ रहे हैं, तो उसका डायरेक्ट 125 नंबर हो रहे हैं, उसका सिलेक्शन यहाँ पे शोर हो रहा है, जबकि सत्ताईस अगस्त वाले विद्यार्थी का यहाँ पे सिलेक्शन से वंचित रखा गया है उस विद्यार्थी को। आगे अगला पॉइंट है, दिनांक 2 नवंबर 2022 को परीक्षा देने वाले बच्चे पिचासी से सौ नंबर लेकर आए थे, जो विदाउट नॉर्मलाइजेशन फार्मूला के कारण उनका चयन हो गया है। इसमें जो नॉर्मलाइजेशन फार्मूला लगाया गया है, जो वर्ष 2018 में रेलवे के लोको पायलट व एनटीपीसी की परीक्षा में उपयोग लिया गया था, उस लेकिन उस फार्मूले में विसंगति के कारण उन दोनों परीक्षाओं का परिणाम दोबारा नए फार्मूले से जारी किया गया था। दोस्तों, ये रेलवे का फार्मूला है जो कि हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने इसको खारिज कर दिया गया है। वही फार्मूला यहाँ पे विद्युत विभाग ने लागू किया गया है, जो कि बिल्कुल से गलत है। नए फार्मूले के तहत परीक्षा परिणाम दोबारा से जारी किया जाए और विद्यार्थियों के कैंडिडेट रिस्पॉन्स के साथ में परिणाम जारी किया जाए ताकि विद्यार्थियों के साथ में न्याय हो सके। अगला पॉइंट नोट किया है हमने, कई परीक्षा थी ऐसे हैं जिनके प्री परीक्षा में तिरपन से सत्तावन नंबर आए थे, लेकिन अब उनकी मुख्य परीक्षा में 150 में से 140 से अधिक नंबर आ रहे हैं। उनके लगातार 80 प्रश्नों पर सारे प्रश्न सही हैं, जो परीक्षार्थी की पारदर्शिता पर सवालिया निशान प्रश्न है। काफ़ी सारे कैंडिडेट हैं जिनके एक नंबर से लेकर के 100 नंबर तक जो क्वेश्चन है उसके लगातार वो क्वेश्चन सही हो रहे हैं। वो सबसे बड़ा घोटाला देखने को मिल रहा है। दूसरा है कि जो जीके है, जीके में पूरे 50 में से 50 क्वेश्चन सही देखने को मिल रहे हैं, वो सबसे बड़ा घोटाला इस भर्ती को एविडेंस है। अगले पॉइंट की बात करते हैं, एक परीक्षार्थी ऐसा भी है जो प्री परीक्षा में फेल और मुख्य परीक्षा में 140 नंबर आए हैं। प्री परीक्षा में नॉर्मलाइजेशन में किसी भी परीक्षार्थी के 0.5 से अधिक नंबर नहीं बढ़े हैं, लेकिन मुख्य परीक्षा में 30 से 40 नंबर बढ़ा दिए गए हैं, जो कि कतई न्याय संगत नहीं है। सत्ताईस अगस्त को एसओजी ने छापा मारकर पकड़े गए कोचिंग सेंटर वाले कैसे छूट गए, अभी तक क्या कार्रवाई की गई वो सार्वजनिक करें। अतः आपसे निवेदन है कि technical helper के रिजल्ट को जो विसंगतियाँ रहे हैं उनको दूर करके दोबारा से परिणाम जारी करवाने की कृपा करें। जैसा कि आप देख पा रहे हो, दिनांक सत्ताईस अगस्त सत्ताईस जनवरी 2023 को हमने जो कल आपको लोगों को बताया था और जो प्रतिलिपि है समा, समस्त समाचार पत्र है राजस्थान के, उन सबको ये भेजी जाएगी न्यूज़पेपर में निकलवाने के लिए। और भवोदय के लिए आप देख पा रहे हो, विकास सैनी जिलाध्यक्ष झुंझुनू तकनीकी बेरोजगार संघ राजस्थान की तरफ से यह पत्र लिखा गया है आज 27 जनवरी 2023 को। जैसा कि दोस्तों आप लोगों के हक और अधिकारों की लड़ाई लड़ने के लिए चैनल के माध्यम से या फिर ट्विटर के माध्यम से जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म उन सबके लिए आवाज़ उठाई जा रही है। दोस्तों अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आपके हक और अधिकारों की लड़ाई लड़ने का कार्य किया जा रहा है। ऐसा ही कार्य अगर और कोचिंग वाले अदरवाइज भी करें तो काफ़ी सहयोग मिल सकता है और परिणाम दोबारा से जारी हो सकता है। इस परीक्षा परिणाम को दोबारा से जारी करवाने के लिए हर स्तर के ऊपर कोशिश की जा रही है कि जल्दी से जल्दी विद्यार्थियों के साथ में न्याय हो, क्योंकि सत्ताईस अगस्त वालों के साथ में ऐसा कोई भी फॉर्मूला नहीं है। आज तक किसी भी भर्ती के अंदर ऐसा फॉर्मूला नहीं लगा है कि एक तरफ से दो नंबर कम का हो रहे हैं और एक तरफ पंद्रह नंबर से लेकर के पैंतालीस नंबर तक विद्यार्थियों के बढ़ाए जा रहे हैं। बिल्कुल भी एक न्याय संगत नहीं है।
अभी ये जो पत्र है हम स्पीड पोस्ट से संयुक्त सचिव को मुख्यमंत्री कार्यालय को स्पीड पोस्ट कर देंगे ताकि विद्यार्थियों के हित में एक मुख्यमंत्री तक ये आवाज़ पहुंच सके। हाई कोर्ट में भी इसको लेकर के न्याय लड़ रहे हैं, जिसकी अगली सुनवाई 31 जनवरी को है और विद्यार्थियों के हित में ही फैसला आने की पूरी पूरी संभावना, जिस प्रकार से एविडेंस है, बच्चों के जो रिस्पॉन्स शीट है वो निकल के बाहर आई है, या कैंडिडेट हैं जिनके जीके में 50 में से 50 नंबर आ रहे हैं, काफ़ी सारे विद्यार्थी हैं जिनके 140 नंबर आ रहे हैं, काफ़ी सारे एविडेंस वकील साहब को उपलब्ध करवा दिए गए हैं और उम्मीद ही नहीं, पूरी आशा और विश्वास है कि विद्यार्थियों के हित में ये फैसला आने आने की। दोस्तों, VS knowledge electric channel की तरफ से हमेशा विद्यार्थियों की आवाज़ उठाने का कार्य किया गया है, चाहे विद्युत भवन में धरना प्रदर्शन की बात करें या फिर रिजल्ट निकलवाने की बात करें, चाहे सीपीओ एनएस नाथावत जी से मुलाकात करने की बात करें या फिर ऊर्जा मंत्री भंवर सिंह भाटी जी को ज्ञापन देने की बात करें या फिर हाई कोर्ट में रिट याचिका दायर करने की बात करें, हमेशा चैनल और विकास सर ने आपके हक और अधिकारियों की लड़ाई लड़ने के लिए हमेशा आगे रहे हैं और हमेशा के लिए हर कोशिश और हर मुकाम तक आगे रहेंगे। अब देखने वाली बात यह होगी कि 31 जनवरी को जो हाई कोर्ट में सुनवाई है उसको लेकर के क्या फैसला आता है। फैसला आने की यह संभावना है कि कोर्ट यह भी कर सकता है कि परिणाम दोबारा जारी करवाने के लिए बोल सकता है या फिर दोबारा से जो नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला है वो भी चेंज करने के लिए बोल सकता है। वो सब कोर्ट के ऊपर डिपेंड होता है, कोर्ट क्या डिसीजन करता है। दोस्तों, जैसे ही और कोई अपडेट होगा आपको सबको सबसे पहले इसी चैनल के माध्यम से इन्फॉर्मेशन कर दिया जाएगा। मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ में। हमेशा आपके हक और अधिकारियों की लड़ाई लड़ने के लिए VS knowledge electric channel हमेशा आगे रहेगा, चाहे वो नई भर्ती की जारी करवाने की बात करें या फिर इस भर्ती में न्याय दिलवाने की बात करें। दोस्तों, मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ में।